Welcome to GK current affairs point friends, I hope आप लोग अच्छे होंगे। तो आज का यह वीडियो बेसिकली किस लिए है कि आप लोग को Indian Coast Guard का लिए navik_db यानी डोमेस्टिक ब्रांच का आज से फॉर्म अप्लाई स्टार्ट हो चुका है। तो आपको फॉर्म अप्लाई करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, कितने परसेंट पे Admit कार्ड आता है। तो देखिए आज का ये फॉर्म आपका लगभग हर स्टेट का अलग-अलग कट ऑफ जाता है, तो आपको अप्लाई करना चाहिए नहीं करना। आपका अप्रॉक्स यदि परसेंटेज समझिए कि आपका परसेंटेज कम है तो आप क्या करें, आप कोई स्टेट से हैं उसका परसेंटेज ज़्यादा जाता है कट ऑफ। तो देखिए आपका फ्री में फॉर्म है, कोई फॉर्म का पैसा नहीं लग रहा है, तो आप फॉर्म अप्लाई कर दीजिए। यदि आपका समझिए कट ऑफ से हाई भी लो भी रहता है तो कोई दिक्कत नहीं है, आपने अप्लाई किया है वही बड़ा बात है। फॉर्म का यदि आपका Admit कार्ड आ जाए तो बहुत अच्छा, नहीं आए तो कुछ किया नहीं जा सकता क्योंकि इसमें वैकेंसी भी बहुत कम है। अप्रॉक्स 50 वैकेंसी है जिसमें जनरल वालों के लिए ओनली 20 वैकेंसी है। तो ऐसे वैकेंसी निकालती है क्यों है समझ में नहीं आता। यदि पचास पचास कोई वैकेंसी होती है, एक इंटेक इन्होंने कैंसिल भी किया शायद समथिंग, तो इनको कम से कम सौ डेढ़ सौ प्लस वैकेंसी निकालनी चाहिए। तो ये लोग वैकेंसी भी बहुत कम निकलती है। तो इसका फॉर्म कब से कब तक भर सकते हैं, 30 नवंबर 2020 से इसका फॉर्म चालू हो चुका है। 7 दिसंबर 2020 तक इसका फॉर्म शाम 5 बजे तक भरा जाने वाला है। और इसका जो Admit कार्ड आएगा आपका 19 दिसंबर से लेके 25 दिसंबर के अंदर इसका Admit कार्ड जारी हो जाएगा। तो समझिए प्रोसेस तो बहुत फास्ट इन लोगों ने चलाया है, देखिए क्या होता है। तो आप लोग अपना फॉर्म ज़रूर फिल कीजिएगा, चाहे कोई भी कितना भी परसेंटेज हो, आप फ्री में फॉर्म है, फॉर्म थोड़ा फिलअप जल्दी जल्दी कीजिएगा, वरना इसमें टाइम आउट का एक सिस्टम रहता है। आपने यदि फॉर्म भरने में ज़्यादा समय लगाया तो वो फॉर्म सबमिट होने में प्रॉब्लम होती है और आपको 2-3 बार 4 बार कोशिश करना होगा, क्योंकि इसका साइट थोड़ा बिजी ऑफिस बिजी चलता है, क्यों पता नहीं, फॉर्म भरने में काफ़ी दिक्कत होती है, 3-4 बार में फॉर्म भराता है। तो आप लोग अपना फॉर्म ज़रूर भरें। मैं आपको इसका फॉर्म का डेमो दिखा दे रहा हूँ, कैसे क्या भरना है, एक बार आपको सिंप्लीफाई में ज़रूर बता दूंगा। तब तक के लिए दिखाते हैं वो फॉर्म कैसे भरा जाता है, वो भी देख लीजिए आप लोग।
तो देखिए फॉर्म बेसिकली कैसे भरना है, सबसे पहले आपको गूगल में जाके join coast guard dot government dot in मारना है। उसके बाद अप्लाई ऑनलाइन का यहाँ पर ही दिखाया जाएगा, तो फिर आपको अप्लाई ऑनलाइन में जाना है। Then यहाँ पर ही देखिए ऑनलाइन आपका navik_db के लिए बैच के लिए फॉर्म स्टार्ट हो चुका है। तो कैसे भरना है, क्या क्या लगेगा, एक बार अच्छे से मैं आपको बता देना चाहता हूँ डिटेल्स में। फॉर्म भरने के पहले ज़रूर देख लीजिए।
तो देखिए सात बजे तक क्लोज हो जाएगा सात सितंबर को, आपको सात सितंबर तक का वेट नहीं करना है, फॉर्म को भर देना है। देखिए all statement made in the application should be true and correct, तो जो भी एप्लीकेशन में दीजिएगा सही और सटीक होना चाहिए। Candidate should understand that in the event of any information being found false और incorrect the candidate will be cancel. कुछ भी आपका जो इनकरेक्ट होगा, फॉल्स होगा, उसके वजह से आपको कैंसिल किया जाएगा। The candidate should undertake proceed all document certificate, all original certificate आपको दिखाना होगा एंड टू अटेस्टेड फोटोकॉपी भी लगेगा आपका सिलेक्शन के समय। Filling up a duplicate form will render the candidate disqualified. If यदि आपने डुप्लीकेट फॉर्म फिलअप किया है गलत तरीके से तो वो फॉर्म डिस्क्वालीफाइड होगा। Candidate to choose any one venue provided out of the option display, कोई एक वेन्यू ही आपको चूज़ करना होगा और दूसरे नहीं कर सकते हैं। नेक्स्ट क्या है, candidate should take utmost care in the furnishing providing the correct details while filling up the online application. You can edit the information before submission of application, यानी सबमिशन एप्लीकेशन को सबमिट करने के पहले ही तक ही आप एडिट कर सकते हैं। यदि आप सबमिट कर दिए तो Admit नहीं कर सकते एडिट। नेक्स्ट है name of candidates, father mother name of date of birth should be as given in the tenth class pass certificate जो रहना चाहिए। Any variation of name, father names, mother names, name of DOB from tenth certificate will debar your candidates and you will not be allowed in appear in examination. गलत दीजिएगा कहीं भी, यदि आपसे मैच नहीं करेगा तो आप अलाउ नहीं हो पाइएगा और एग्जामिनेशन नहीं दे पाइएगा। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, ये सब आप पढ़ लीजिएगा डिक्लेरेशन जो जो है मेन क्या क्या लगेगा। Candidates in their own interest advised to submit application promptly and not to wait till the last time for applying online. Last समय तक आपको नहीं रुकना है, पहले फॉर्म भर देना है। Please retain print out application form for future reference, तो आप अपना प्रिंट आउट एप्लीकेशन फॉर्म रख सकते हैं फ्यूचर के रेफरेंस के लिए। Please do not send any hard copy of the application for any document of the office of the Indian Coast Guard. तो Indian Coast Guard के ऑफिस में कुछ मत भेजिएगा। Candidates have upload photograph and signature, photograph and signature चाहिए, वो भी G P E G format में। इमेज क्वालिटी भी बताया गया है, दो सौ डी पी आई से रहना चाहिए। The size of photograph and signature must be दस के बी एंड चालीस के जी एंड दस तीस के बी। फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर का ये साइज दे दिया गया है। It is recommended that candidate may take print out of blank form, blank form का प्रिंट आउट ले लिया। Fill the individual details on the blank form, cross check and details, then enter the details in online application and submit. Next क्या है, fill up the online application using computer laptop is recommended. तो ऐसा कुछ नहीं, आप फ़ोन से भी भर सकते हैं। देखिए मैं आपसे फ़ोन से ही दिखा रहा हूँ क्या क्या करना है एक बार। तो ऐसे जाके सिलेक्ट कीजिएगा अपना पोस्ट, मेल है, डोमेस्टिक ब्रांच, I agree कीजिएगा। देखिए ऐसे आपके पास आएगा कैंडिडेट्स नेम, तो यहाँ पर आपको अपना फर्स्ट नेम, मिडिल नेम और लास्ट नेम देना है। फिर फादर्स नेम में father's name, mother's name, email ID, अपना ऐसा ईमेल आईडी दीजिएगा जो सही है और उसी पे फ्यूचर में यदि कोई भी ज्वाइनिंग लेटर आता तो उसी में आएगा। डीओबी आपका डेट ऑफ बर्थ एकदम सही दीजिएगा। से, से, अपना कास्ट सेलेक्ट कीजिएगा, आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए। मैरिटल स्टेटस Your gender, जो जेंडर है, जेंडर तो वही है। डू यू नो स्विमिंग, तो नो कर दीजिएगा, नहीं आता तो। प्रोफिशिएंसी इन स्पोर्ट्स नहीं है तो नहीं। In wards of coast guard uniform personal declares while in service, no कर दीजिएगा। Is your father service retire from defence, यदि रिटायर है तो yes, otherwise no. Select service, यदि कौन से सर्विस से रिटायर है वो देना होगा। एड्रेस देना होगा, परमानेंट एड्रेस, सिटी और mobile number, mobile number must है, परमानेंट एड्रेस मस्ट है, स्टेट आपको मस्ट है, डिस्ट्रिक्ट मस्ट है, पिन कोड मस्ट देना है, ये सब मस्ट है। फिर यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यदि click if current correspondent address different from permanent address, यदि आपका जो करेंट एड्रेस है परमानेंट एड्रेस से डिफरेंट हो तो यहाँ टिक कीजिएगा, अदरवाइज नहीं भी टिक कीजिएगा तो चलेगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट आगे क्या है। आपके पास चॉइस ऑफ सेंटर, तो आप यदि जब फॉर्म फिलअप कीजिएगा तो आपका सेंटर वो लोग खुद दिखाएंगे, आप जो सेंटर आपको दिया जाएगा आपके जो हिसाब से पड़ता है वही होगा। आगे देखिए क्या है, एनसी सर्टिफिकेट है तो दीजिएगा, नहीं है तो नहीं दीजिएगा, ए बी सी जो भी है। फिर आपका टेंथ ट्वेल्व का इज अपीयरिंग, टेंथ अपीयरिंग जो भी हो, year of passing, certificate number, board of university, total marks सबको देना है, गलत मत दीजिएगा वरना आगे दिक्कत होगा। फोटोग्राफ देना है, यहाँ पर अपना फोटोग्राफ दीजिए, यहाँ पर सिग्नेचर का अपलोड कीजिए। सिलेक्ट सर्विस टाइप, यदि कोई सर्विस से आप है तो दीजिए, नहीं तो वही दिक्कत नहीं है। डिक्लेरेशन देना है, प्लेस आप प्लेस अपना स्टेट जो सिटी है वो यहाँ पर ही डालिए, स्टेट डालिए जो भी है, डेट डालिए, यहाँ पर कैप्चा डालिए, डेट नीचे सबमिट कीजिए तो आपका फॉर्म सबमिट हो जाएगा। तो आसान है, मुश्किल से signature of name of the applicant. देखिए आपको ये फॉर्म भरने में ज़्यादा समय नहीं लगाता है, ज़्यादा समय लगाइएगा तो फॉर्म का टाइम आउट हो जाएगा। मिनिमम इस फॉर्म को भरने में दो मिनट से तीन मिनट में फॉर्म फिलअप कीजिए जल्दी, तभी फॉर्म सबमिट होता है। देरी कीजिएगा तो फॉर्म सबमिट नहीं होता। तब तक के लिए जय हिंद फ्रेंड, नेक्स्ट वीडियो आपसे मिलते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, जिससे आपको रोजाना वीडियोस का नोटिफिकेशन मिल सके।